हलो बच्चो, वेलकॉम टू विप्रमाइन चैनल, अगर मैं आपको बुलू, what is 15 plus 9, so 15 plus 9 क्या होता है, it is 24, आपने क्या किया होगा, 15 में आपने 9 आट किया, जो हम नॉमले traditional method से करते हैं, काफे लोग ने count किया होगा, अगर जो lower standards में जो बच्चे हैं, उनको count करना पड़ा ह होगा, and they got 24, yes or no, अब अगर मैं बोलो, 73 plus 9 is 82, again आप traditional method से सोचेंगे and you will get 82, बट अगर आपको मैं एक different approach बताओ, जिसे आप ये additions easily कर सकते हैं, without any confusion, और आपका जो answer होगा 100% accurate होगा, और ये जो trick है, ये जो approach है, वो काफी helpful होगा for students who are in lower standards, जिनको addition में problems आते हैं, okay, so जबी आप कोई भी number को 9 से add करेंगे, किसे add करेंगे, 9 से add करेंगे, तो आपको करना क्या है, वहाँ पर plus 1 करना है, और minus 1 करना है, simply यही आपको step follow करना है, आपका answer आजाएगा, अब देखेंगे, यहाँ जिसे 15 plus 9 हमने किया, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर 10th place में जो digit है, उ यहाँ पर आजाएगा 2, और 5 में 1 minus किया, आपने 5 में से minus 1 किया, 4, that is your answer 24, yes or no, 73 plus 9 है, तो आपको करना क्या है, इसमें plus 1 करना है, तो 7 plus 1 is 8, और इसको 1 से decrease करना है, 3 minus 1, that is 2, हैना amazing, अब देखेंगे, यहाँ पर 56 plus 9, अगर मैं बात करूँ, तो यहाँ पर क्या करना है, 5 म इसमे minus 1 करना है, तो 65, आपको यहाँ पर count करने की ज़रूरत निया, बहुत सारे बच्चे जो है lower standards में, वो add करने लगेंगे, counting करने लगेंगे, and then they'll get the answer, simply आपको क्या करना है, 10th place का digit है, उसमे plus 1 कर देना है, और जो unit place में digit है, उसमें minus 1 कर देना है, you'll get the answer, okay, अब अगर यह 3 digit number होगा, जिसे की 124 है, उसमें हम 9 add करते है, आपको करना क्या है, यहाँ पर unit place और 10th place digit से ही लेना देना है, अब देको unit place digit में आपको करना क्या है, उसमें minus 1 करना है, तो 4 है, तो 3 कर दीजिए, and 2 है, उसमें plus 1 कर दीजिए, 10th place digit में plus 1 कर दीजिए, तो भो जाएगा 3 और 1 को as it is, अब अगर मैं बात करू, 184 plus 9, अगीन क्या करना है, आपको 4 में minus 1 करना है, so it will be 3, 8 में plus 1 करना है, that is 9 and 1 as it is, yes or no, so it's a very easy approach by which you can add any number by 9, understood, आपको just 10th place और unit place digit से लेना देना, 1000th place या 100th place की बात करे, तो उदर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, उसमें को ज as it is, लिखना है, अब अगर मैं बात करू, suppose 197 plus 9, अब देखिए यहां पर क्या होता है, अब 7 में हम 1 minus करेंगे, तो यह हो जाएगा 6, 9 में 1 add करेंगे, तो यह हो जाएगा 10, so 10 हो गया, तो आप 0 यहां लिखिए, 1 यहां करी हो जाएगा, so it will be nothing but 2, so 206, yes अगर यहां पर 9 है उसमें plus 1 करेंगे, तो 10 होगा, तो यहां पर carry forward हो जाएगा, अगर 100 place का value है यहां पर, जिसे 1 है, तो plus 1 हो जाएगा, यहां पर 1 plus 1, that is 206, so this is the different approach by which you can add any number by 9, similar way में आप 8 से भी कोई भी number को, अगर आपको addition करना है by 8, अब यह 4 दिजित, 5 दिजित में भी apply कर सकते है, so same way कर 10th place और unit place से लेना देना है, और 9 है, तो plus 1 अगर 10 होगा, तो वो उसमें carry forward हो जाएगा, जो left side का digit है, अब अगर आपको कोई भी number को 8 से add करना है, for example 25 plus 8, अब यहां पर क्या करना है, इसमें आपको, इसमें plus 1 करना है, 10th place digit में plus 1 करना है, और unit place digit जो है, उसमें minus 2 करना है, क् 5 minus 2 करना है, 5 minus 2, that is 3, that is 33, yes or no, अगर मैं बात करूं, 79 plus 8, so again इसमें आपको क्या करना है, 7 में 1 add करना है, that is 8, और 9 में 2 minus करना है, so 7, that is 87, hope you have understood, add एक example और ले लेते हैं, जैसे कि अगर आपको, 156 plus 8, so again आपको करना क्या है, यहां पर, यह 5 है, तो इसमें आपको क्या करना ह 1 add करना है, 1 as it is रहेगा, 5 में plus 1 करिए, that is 6, और 6 में minus 2 करिए, minus 2 करेंगे तो 4, तो ही हो जाएगा 164, so this is the way by which we can add any number with 8 and 9, और अगर बात करें 7 की, तो 7 में क्या करना है, plus 1 करना है, 10th place digit में, और unit place digit में minus 3 करना होगा, क्या करना होगा, minus 3, so this is the another approach by which you can add any number with 9, 8, 7, hope you have understood, अगर आपको ये approach अच्छा लगा, so please like this video, और bigger numbers का addition, अगर thousands में है, lakhs में है, तो उनका addition हम within few seconds कैसे calculate कर सकते है, उसका trick already मैंने अपने channel पे upload किया हुआ है, so अगर चाहिए, तो उसका link मैं आपको description में दे दूँगा, so hope this session was helpful for you, and I am sure ये approach है, ये काफी helpful होगा, जो ब